दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भी जब हम Tally Prime Software में किसी कमपनी की accounting maintain करते हैं तो हम routine की एक जो हमारी accounting voucher होते हैं purchase invoice, sell invoice, payment, receipt, credit note, debit note या banking voucher सारी transaction entry complete कर लेते हैं उसके बाद में जब हम balance sheet पे आके देखते हैं तो जो हमारा balance sheet में जो हमारी liability side में एक जो हमारा group create होता है current libraries गा और उसके अंडर में जो subgroup होता है duty and taxes का अब जो duty and taxes का जो group होता है उसके सामने आपको यह जो amount है अक्सर आपने देखा हुआ यह minus के निसान के साथ show होती है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम यह सारी बाते है practical discuss करने वाले हैं भी यह जो duty and taxes के amount minus के साथ अगर show करती है तो इसका मतलब क्या होता है और यह कुछ जुरूरी भी नहीं है भी सबी कमपनियों में यह जो balance है वो minus के निसान के साथ show यह plus में भी हो सकता है तो plus में हो counting maintain करते हैं तो उस company में कौन-कौन से ऐसे ledger होते हैं जब हम उन ledger को create करते हैं तो उन ledger का जो group है वो हम duties and taxes को select करना पड़ता है तो सारी बाते आज हम इस वीडियो में practical discuss करेंगे तो दोस्तो वीडियो बहुत ही एक knowledgeable और practical रहने वाल है तो वीडियो को end तक complete जरूर देखि करें ताकि हमारी टेली प्राइम software और वीडियो अप्लोड करते हैं उसका notification सबसे पहले आपको मिले तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मौन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारी YouTube चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत है तो शुरू करते हैं आज का यी वीडियो तो दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं तो कौन-कौन से ऐसे laser है जो हम laser create करते है तो उनका जो group हम डूटी जेन टेक्स को ही select करना पड़ते हैं चाहिए आप टेली प्राइम software यूज़ कर रहे हो चाहिए आप वीजी software यूज़ कर रहे हो या इसके लावा कोई भी accounting software हो सकते हैं तो दो कस्टमर से CGST, SGST या फिर IGST tax है जो चार्ज करते हैं तो वो हमारी liability बनेगी है तो अब CGST, SGST यो IGST tax का जो laser हमारा बनेगा वो डूटी जेन टेक्स में बनेगा उसके अलावा अगर हम हमारे customer से हम को TCS चार्ज करते हैं तो वो हमारी company के liability है उसको भी हम डूटी जेन टेक्स में select करेंगे या फिर हम कोई section के तरह जैसे 194Q section के तरह हम हमारे buyers का TDS हम deduct कर रहे हैं तो वो हमारी liability हमारी बनेगी है तो उसका भी group हम डूटी जेन टेक्स को select करते हैं तो हम सबसे पहले balance sheet पर चलते हैं तो balance sheet में अभी आप देख रहे हो यह जो डूटी जेन टेक्स की amount अभी हमारा डूटी जेन टेक्स की government से जो tax से related है वो हमने इतने रुपय का tax advance हमने पे कर रखा है अब कितना कर रखा है इसमें CGST कितना है SGT कितना है, IGST कितना है और इसमें आपकी liability भी हो सकती है वो कितना है वो अब आपको यहाँ पर show नहीं होगा तो इसके लिए हम इस duties and taxes पर आके इंटर प्रेस हम करेंगे अब इंटर हम प्रेस करेंगे तो अब यह आप देख रहे हो यहाँ पर आपको चार laser show रहे हैं CGST tax है, SGT tax है, TCS on sale है, TDS pebble on purchase 194Q है तो अब इसका मतलब लेकिन आप देख रहे हो यहाँ पर दो जो laser है वो debit side में आपको show कर रहे हैं और दो laser ही आपको यहाँ पर credit side में show हो रहे हैं अब इनका सबसे पहले जो means है, इनका में समझना जुरूरी है तो अब जो debit side में जो इनका balance आ रहे है तो अभी यहाँ पर आप देख रहे हो इसका जो debit side का total जो balance है वो 1,19,941 रूपे और 80 पेसे है और credit side का total आ रहे है 765 रूपे और 10 पेसे अगर हम simple बासा में बात करें तो अब 1,19,941 रूपे की यह जो amount है यह हमने tax के रूप में government को access pay कर दिये और 700,500 रूपे 10 पेसे की amount हमेशो हो रही है अब यह हमारी tax के liability बनी हुई हमें government को अभी deposit करवाने वाला बकाया पड़ा है हमारा तो अब वहाँ पे आपको जो main screen पे हमें जो balance sheet में जो balance show कर रहा था वो 1,19,941 पेसी में से 700,500 रूपे 10 पेसे minus होने के बाद में जो amount बच रही थी वो हमें वहाँ पर show रही थी भी वहाँ पर हमारा जो net liability हमारी बनती है या net access हमने जो government को deposit करवा रहा है उसी का balance show करता है लेकिन इसकी असलियत जब हम इस पे interface करके अंदर आते हैं तब हमें पता चलता है भी कितना हमारा access है और कौन-कौन से liability हमारी इसमें से minus हो रही है तो दोस्तों अब CGST tax पर हम interface करेंगे तो अब यहां पर आप देख रहे हो आपको कुछ amount debit में भी show हो रही है कुछ credit में भी है अब यह debit side की amount आपको जो show हो रही है इसका मतलब भी हो गया भी आपका CGST tax आप देख रहे हो तो आपने जब goods को purchase किया तो 64,035 रुपे और 90 पैसे tax आपने purchase करते वेक्त government को CGST के रूप में pay कर दिया और यह credit side में 4,050 रुपे की amount जो आपको show हो रही है इसका मतलब ही हो गया भी अब आपने अपने customer को जब sale invoice issue किया है तो उसकी उपर आपने 4,050 रुपे tax है जो अपने customer से charge कर लिया अब इसका मतलब 64,035 रुप को pay करने तो इसका मतलब अभी भी आपको CGST का जो पैसे है वो government के पास access जा रहा है 69,985 रुपे और 90 पैसे तो यह आपका CGST का balance है तो इतना ही आपका SGST tax का balance बनेगा यनकि इतना आपका access balance है तो अगर हम दोनों की calculation करें तो दोनों की amount मारे पास आ रही है 1,19,90 रुप जो दे रहा है 3,50 रुपे 10 पैसे और 712 रुपे अब इसमें से TCS on sale यनकि हमने कस्टमर को sale किया है उस पर हमने TCS भी चार्ज किया है और यह TDS पे बल जो हमने मारे बायरस से जो goods purchase किया हुआ है उसके उपर हमें TDS है जो deduct करना है, deduct हमने कर लिया है उसकी liability हमारी बनी वी है तो हम इस पे interface करके देखेंगे तो आप देख रहे हो यह मारा sale invoice है हमने राम एंड कंपनी को sale invoice issue किया हुए और इसके उपर हमने 4,500 रुपे CGST और 4,500 रुपे SGST और 53,10 पैसे हमने TCS के रुप में charge किया हुए तो यह तिन्नों tax हमारे एक तरीके की liability हमारी बनी वी है लेक उसको हमें next month में deposit करवाना जरूरी होता है तो इसी तरीके से जो TDS है हमारा अब यह जो TDS के amount आपको दिखाई दे रहे है इस पर हम इंटरप्रेस करेंगे तो वो TDS के amount है जो हमने purchase किया था हमारे supplier से और हमारी जो liability बनती थी 194Q section में तो वो हमने TDS है जो deduct किया हुए तो उ हमारी company की तरफ से जितनी भी हमारी tax related जो जितनी भी हमारी liability बनती है उन सभी tax के laser का group हम duty gen taxes देती है आप टेली प्रायम software का example अभी आपने देखा और हम busy accounting software चलते हैं तो busy accounting software में भी आप देख रहे हो balance sheet पर आप जाओगे तो duty gen taxes का जो balance आपको यहाँ पर भी minus में show कर रहे है अब यहाँ पर आपको आठ लाक 51,742 रुपे और 86 प्यासा दिखाई दे रहे है और जब हम इस पर आके enterprise करेंगे तो enterprise करने के बाद आप देख रहे हो debit side के अंदर हमारा CGST tax और SGST tax दिखाई दे रहे है और credit side के अंदर आपको CGST tax, SGST tax और यह 3000 रुपे की जो amount है वो TDS on purchase यान की हमने जो 3000 रुपे TDS के हमारे जो suppliers है उनके उपर हमने 194Q section के ताए TDS जो deduct किया हुए तो अब करेंग मतलब ही हो गया भी हमारी 5,454 रुपे की हमारी total liability बनी वी है और 8,57,122 रुपे और 60 पैसे की हमारी asset बनी वी है तो इस तरीके से यहाँ पर जो आपको balance sheet पे जो main screen पे जो balance दिखाएगा balance sheet पे वो आपकी जो total debit और credit में less होने के बाद जो net amount बजती है वो ही show करेगा लेकिन असलियत आपको enterprise करने के बाद पता जलेगा सरा अब हम बात करते हैं भी अब हमारा जो यहाँ पर duty यह taxis का balance माइनस में आ रहा है इसको हम plus में कैसे करें तो जो already यह जो amount है यह हमारी already plus में ही है तो इनकी amount का हमें कुछ treatment करने की जरूरत नहीं होती है जो treatment क करने की जरूरत नहीं होती है वह हमारा CGST और SGST balance को करने की जरूरत पड़ेगी तो यह आप month endpb कर सकते हो या फिर year endpb कर सकते हो जब आप month की closing हमारी जो audit होती है उस वक्त तो आप कैसे होती है वह हम create करके देखते हैं तो इसके लिए हमें दो laser create करने पड़ेंगे laser पर हम हमारा रहेगा CGST टेक्स तो यह हमारा इसको हम रख देंगे यहां पर एक हिंट यहां पर दे देंगे और इसको हम रखेंगे current assets में और इसी तरीके से हमारा पास एक laser और बन जाएगा SGST टेक्स का यह भी current assets में तो दो laser हमारे create होगे अब हमें जो हमारे balance sheet में जो laser आ रहे हैं CGST टेक्स और SGST अब इनकी amount को हमें reverse करना पड़ेगा अब हम amount इसको एक बार note कर लेते हैं जैसी 69,950 रुपए और 90 पैसे की है तो इसकी journal entry अब हमें करने पड़ेगी जैसी कि हम 31 July को entry कर देते हैं जो debit हमें किसको करना है जो अभी हमने laser बनाया थे CGST टेक्स current assets का इसको हम debit करेंगे 69,950 रुपए और 90 पैसे से और इस तरीके से हम वापिस debit कर देंगे एक SGST टेक्स के laser को 69,950 रुपए और 90 पैसे से और credit हम कर देंगे वापिस CGST टेक्स को 69,950 रुपए और 90 पैसे को और SGT टेक्स जो हमारे sale पर हमने चार्ज किया थे इंटरप्रेस करेंगे अब हम वापिस जाते हैं balance sheet पर तो balance sheet पर आप जाने के बाद आप देख रहे हो अब हमारे duty यह taxes का जो balance है अब वो 700 पैसे और 10 पैसे प्लस में आ गया यानके minus का निसान हट गया अब इस पर इंटरप्रेस करके देखेंगे तो आप देख रहे हो दोनों जो टेक्स की liability हमारी बनी वी है जो actual में प्लस में होनी चाहिए थी वो ही आपको अब शो करेगी अब यह जो minus की जो amount थी वो अब हमारी इस SS side में आ चु तो आपको इसी तरीके की reverse entry करनी पड़ेगी तो दोस्तो आई होप कि आज की वीडियो आपको अच्छे लगी होगी तो प्लीज वीडियो के एक like देके जरूर जाना वीडियो कैसे लगी आप हमें comment करके भी जरूर बताना इसके अलाबा आपका भी question कोई suggestion हो तो आप हमें comment कर सकते हैं हम पूरी कोसिस करेंगे आपके comment का reply देने की तो दोस्तो मिलते हैं next वीडियो में एक और नए topic के साथ